हेलो दोस्तों, Sampurna Engineering के इस नए वीडियो में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं स्केचिंग टूल्स के बारे में। दोस्तों, अगर आप कभी भी एक नया मॉडल बनाना चाहते हैं, आपके दिमाग में कोई कंसेप्ट है या कोई प्रोडक्ट आइडिया है, तो उसका कोई भी ऐसे एक्टिविटी अगर आप डिज़ाइन रिलेटेड कर रहे हैं तो उसका वेरी बेसिक स्टेप है स्केचिंग। और आइए देखते हैं कि Fusion 360 में आप स्केचेस कैसे बना सकते हैं। तो इसके लिए मैं सिलेक्ट कर रहा हूँ डिज़ाइन एनवायरनमेंट और you can say design workspace. और डिज़ाइन वर्कस्पेस में आने के बाद यहाँ पे टूल बार पे आपको ये क्रिएट sketch का ऑप्शन दिखाई देगा। दोस्तों, यहाँ पे आप अलग अलग ऑप्शंस में स्केचेस बना सकते हैं। फ़िलहाल हम सॉलिड मॉडलिंग से डील कर रहे हैं, इसके लिए हम सॉलिड टैब के अंदर जो क्रिएट sketch है उसका इस्तेमाल करेंगे। आप देख सकते हैं कि अगर सरफेस में जाए तो वहाँ भी आपको क्रिएट sketch का ऑप्शन मिलेगा। शीट मेटल में भी आप क्रिएट sketch कर सकते हैं। और यहाँ पे एक और ऑप्शन आपको मिलेगा, वो है क्रिएट फॉर्म का, जो एक free form modelling you can say इसका पहले नाम था स्कल्प्ट, तो आप फ्री फॉर्म मॉडल भी क्रिएट कर सकते हैं, तो इसमें भी आपको sketch का ऑप्शन मिलेगा। फिलहाल के लिए हम थ्री डी मॉडल देखने जा रहे हैं, तो उसका बेसिक स्टेप हम देखेंगे। सॉलिड टैब के अंदर जो टूल आपको मिल रहा है क्रिएट sketch का, तो उस पर हम क्लिक करेंगे। क्रिएट sketch पे क्लिक करने के बाद आपको पहला बेसिक स्टेप करना पड़ेगा कि कोई भी एक प्लेन चूज करना पड़ेगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि प्लेन चूज करने के लिए आप प्लेन के आइकॉन पे डायरेक्टली क्लिक कर सकते हैं, जो आपको ओरिजिन यहाँ पे दिखाई दे रहा है और तीन प्लेन आपको दिखाई देंगे। तो इसमें से कोई भी एक प्लेन में डायरेक्टली उस प्लेन पे लेफ्ट क्लिक करके सिलेक्ट कर सकता हूँ, या फिर ब्राउज़र में ओरिजिन फोल्डर को आप एक्सपांड कर सकते हैं और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि X Y plane, X Z plane और वाई जेड प्लेन, इसमें से जो कोई प्लेन चाहिए वो आप यहाँ से भी सिलेक्ट कर सकते हैं। फिलहाल के लिए मैं डायरेक्टली प्लेन पे क्लिक करने जा रहा हूँ। मैं ये टॉप प्लेन चूज़ करूँगा जो एक्स जेड प्लेन है। तो इसे सिलेक्ट करने के बाद ये प्लेन आपके स्क्रीन को अलाइन हो जाएगा ताकि आप इस पे sketch बना सकें। तो आइए देखते हैं पहला ऑप्शन। इसके लिए आपको जाना है क्रिएट में। तो क्रिएट में आपको अलग-अलग ज्योमेट्रिकल एंटिटीज़ के ऑप्शंस आपको यहाँ पे कमांड्स मिलेंगे। तो very basic command is line. तो लाइन कैसे ड्रॉ करनी है, या तो मैं यहाँ पे क्लिक कर सकता हूँ या फिर आप यहाँ पे आइकॉन भी देख सकते हैं टूल बार पे। सो दोनों में से कोई भी अगर चीज़ आप सिलेक्ट करें तो वो लाइन कमांड एक्टिवेट कर देगा। तो मैं यहाँ पे लाइन पे क्लिक करने जा रहा हूँ, तो आप देख सकते हैं now it is asking me for the first point. तो आपको एक पॉइंट क्लिक करना है जो लाइन का फर्स्ट पॉइंट है। इसके बाद सेकेंड पॉइंट, और ऐसे आप लाइन को कंटिन्यू करते जा सकते हैं। अगर आपको कमांड एंड करनी है तो आप कीबोर्ड पे एस्केप बटन दबा सकते हैं, या फिर ये टिक मार्क जो आपको दिख रहा है सामने, इस पे आप क्लिक कर सकते हैं। इस पे क्लिक करने के बाद लाइन वहाँ पे एंड हो जाएगी, लेकिन कमांड में से हम अभी भी बाहर नहीं आ रहे हैं। तो कमांड एंड करने के लिए आपको या तो एस्केप करना पड़ेगा, एस्केप बटन प्रेस करना पड़ेगा, या दूसरी कोई कमांड अगर आप एक्टिवेट कर सक कर रहे हैं तो पहली कमांड अपने आप डीएक्टिवेट हो, हो जाएगी। तो फिलहाल के लिए मैं अभी एस्केप बटन प्रेस कर रहा हूं, जिससे ये कमांड डीएक्टिवेट हो जाएगी। अगर आप इस एंटिटी को डिलीट करना चाहते हैं तो सिंपली आप इसे क्लिक कीजिए और कीबोर्ड पे डिलीट बटन दबा दीजिए, इससे ये डिलीट हो जाएगा। या फिर इसे सिलेक्ट करने के बाद आप राइट क्लिक कीजिए, यहाँ पे आपको मार्किंग मेन्यू मिल जाएगा। तो मैंने अभी अभी डिलीट ऑप्शन किया हुआ था, तो सीधे ऊपर के डायरेक्शन में जाएंगे तो रिपीट डिलीट का ऑप्शन आपको मिलेगा, या फिर आप यहाँ पे डिलीट सिलेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे आप मार्किंग मेन्यू का फास्ट इस्तेमाल भी कर सकते हैं। अगर मैं इसे सिलेक्ट करके राइट क्लिक करके ऊपर की तरफ ले जाता हूँ तो ये डिलीट रिपीट हो जाएगा। तो ये हमने देखा कि लाइन कैसे बनानी है। इसके बाद हम आगे के ऑप्शंस देखेंगे। आप देख सकते हैं कि लाइन कमांड के सामने यहाँ पे लेटर एल लिखा हुआ है। इसका मतलब ये है कि अगर कीबोर्ड पे आप एल भी प्रेस करते हैं तो वो कमांड एक्टिवेट हो जाएगी। देखिए मैंने एल बटन प्रेस कर दिया कीबोर्ड पे और ये लाइन कमांड एक्टिवेट हो गई, राइट। लाइन बनाते समय आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको दो डायमेंशंस दिख रहे हैं, एक है लाइन की लेंथ और दूसरा है एंगल। इसे कैसे सेट करना है ये हम आगे देखेंगे। मैं एस्केप बटन दबा रहा हूँ ताकि कमांड में से मैं बाहर आ सकूं। इसके बाद आइए देखते हैं कि रेक्टेंगल कैसे बनाना है। तो यहाँ पे आप क्रिएट में क्लिक करके यहाँ पे देख सकते हैं कि रेक्टेंगल में आपको तीन ऑप्शंस मिलेंगे। ये two point rectangle, three point rectangle और सेंटर रेक्टेंगल, राइट। तीनों इनपुट्स काफ़ी आसान है। टू पॉइंट रेक्टेंगल मतलब आप दो पॉइंट्स आपको चूज करने हैं, कॉर्नर पॉइंट्स, और ये रेक्टेंगल बना देगा, राइट। तो अगला ऑप्शन अभी भी कमांड एक्टिवेटेड है। अगर आप इनपुट का टाइप चेंज करना चाहते हैं, अगर आपको टू पॉइंट रेक्टेंगल की जगह थ्री पॉइंट रेक्टेंगल बनाना है तो आप यहाँ पे देख सकते हैं माउस में जहाँ पे अभी पॉइंट कर रहा हूँ यहाँ पे स्केच पैलेट है, तो स्केच पैलेट में जाके आप इनपुट का टाइप भी चेंज कर सकते हैं। अगर मैं यहाँ पे थ्री पॉइंट रेक्टेंगल पे क्लिक करता हूँ तो अभी मुझे तीन पॉइंट्स स्पेसिफाई करने पड़ेंगे। तो ये हो गई लेंथ और तीसरा पॉइंट हो गया हाइट का, राइट। अगर मैं सेंटर रेक्टेंगल ड्रॉ करना चाहता हूं तो मैं यहाँ पे सेंटर रेक्टेंगल का आइकॉन सिलेक्ट कर सकता हूं स्केच पैलेट में। अभी भी कमांड एक्टिवेटेड है तो मैंने ये सेंटर क्लिक कर दिया और एक और पॉइंट मुझे स्पेसिफाई करना है ताकि ये रेक्टेंगल बना दे। अगर कमांड डीएक्टिवेट करनी है तो अब मुझे सिर्फ एस्केप बटन दबाना है। दोस्तों यहाँ पे मैं जो अभी ज्योमेट्रिकल एंटिटीज ड्रॉ कर रहा हूँ, या तो लाइन हो या फिर रेक्टेंगल हो, इसे कहीं भी मैंने अभी तक डायमेंशन स्पेसिफाई नहीं किया है। इसे डायमेंशन देने के दो तरीके मैं आपको बताने जा रहा हूँ। पहला तरीका है, इसे ड्रॉ करते समय ही आप इसका डायमेंशन फिक्स कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, मैं अभी लाइन कमांड एक्टिवेट करने जा रहा हूँ, तो ये लाइन कमांड है, मैंने एक पॉइंट, फर्स्ट पॉइंट चूज कर लिया। इसके बाद आप देख सकते हैं कि it is showing me the dimension in the box, right, blue colour से दिखाई दे रहा है। तो अगर मैं हंड्रेड टाइप करता हूँ कीबोर्ड पे, राइट, तो इसने हंड्रेड का इनपुट ले लिया और हंड्रेड जो नंबर दिखाई दे रहा है उसके सामने एक गोल्ड लॉक या येलोइश कलर का लॉक का आइकॉन आ गया। इसका मतलब ये डायमेंशन अभी लॉक हो गया है। अगर मैं कर्सर को ड्रैग भी करता हूँ तो इसकी लेंथ चेंज नहीं होगी। दूसरा आप देख सकते हैं इसका एंगल अभी भी वेरिएबल है, तो अगर मैं एंगल की वैल्यू भी अगर स्पेसिफाई कर दूं, देखते हैं कैसे, आपको टैब बटन प्रेस करना है जिससे कि इनपुट अगले बॉक्स में आप जाके एडिट कर पाएंगे। तो मैं यहाँ पे 45 डिग्री टाइप करने वाला हूँ, तो आप देख सकते हैं कि 45 के आगे भी एक गोल्ड कलर का या येलो कलर का एक लॉक का आइकॉन आ गया। इसका मतलब है कि ये डायमेंशन अभी लॉक हो गया। अगर मैं कर्सर घुमाता भी हूँ, राइट, तो अभी आप देख सकते हैं कि इस क्वाड्रेंट में एंगल भी चेंज नहीं हो रहा है और लेंथ भी नहीं चेंज हो रही, लेकिन इसका क्वाड्रेंट अभी भी फिक्स नहीं है। अगर मैं इस डायरेक्शन में लाता हूँ तो it is taking 45 from horizontal reference. अगर ये थर्ड क्वाड्रेंट में ले जाऊँ इसे और या तो फिर इस क्वाड्रेंट में लेके आऊँ, राइट, तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे क्वाड्रेंट अगर मैंने चेंज कर दिया तो अभी भी ये 45 डिग्री का एंगल ले रहा है हॉरिजॉन्टल रेफरेंस से। सो सिर्फ मुझे अभी किसी एक क्वाड्रेंट में एक पॉइंट सिलेक्ट करना है ताकि ये 45 डिग्री की 100 mm लेंथ की लाइन मार्क कर दे। इसके आगे अगर मुझे कमांड एंड करनी है तो एस्केप बटन, नहीं तो आप इस टिक मार्क पे क्लिक कर सकते हैं, राइट। तो ये लाइन पूरी हो गई। तो इसकी लेंथ आप देख सकते हैं 100 mm है और इसका एंगल जो है वो कितना है, 45 डिग्री है, राइट। तो ये हो गया एक वे डायमेंशन का। इसके साथ एक दूसरा वे आपको मिलेगा, आप क्रिएट में जाके यहाँ पे डायमेंशन, sketch डायमेंशन, यहाँ पे आपको लास्ट ऑप्शन मिलेगा, उस पर क्लिक कर सकते हैं, या फिर इसका शॉर्टकट भी है डी। मैं अगर sketch डायमेंशन पे क्लिक करता हूँ तो देखिए ये मैंने सेलेक्ट की लाइन और आप अभी देख रहे हैं कि ओरिएंटेशन में अगर कर्सर को मूव करता हूँ तो ये ओरिएंटेशन अपने आप लेगा। आ, मतलब इसका हॉरिजॉन्टल से एंड पॉइंट तक का डिस्टेंस मुझे देना है या लाइन की लेंथ स्पेसिफाई करनी है। फिलहाल तो मैं लाइन की लेंथ स्पेसिफाई करने वाला हूँ, तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद it will ask me for the dimension. तो अगर मैं 100 टाइप करता हूँ, यहाँ पे 100 टाइप करता हूँ और एंटर प्रेस करता हूँ तो लाइन की लेंथ अपने आप मॉडिफाई हो जाएगी 100 mm। अगर मुझे इसका एंगल इस लाइन के एंगल से या फिर किसी अलग रेफरेंस से स्पेसिफाई करना है तो मैं यहाँ पे सिलेक्ट करके आ, कोई दूसरी एंटिटी मुझे सिलेक्ट करनी पड़ेगी अभी एंगल का रेफरेंस लेने के लिए। तो सपोज इस रेक्टेंगल का टॉप मैंने सिलेक्ट किया, तो ये क्लिक करने के बाद इसने एंगुलर डायमेंशन ले लिया। अगर मैं यहाँ पे 45 टाइप करता हूँ तो ये 45 के लिए मॉडिफाई हो जाएगा, राइट। तो इसे हम 45 टाइप करेंगे। सॉरी दोस्तों, यहाँ पे मैं प्रॉब्लम फेस कर रहा हूँ कीबोर्ड पे। ओके, तो 67 डिग्री मैंने ले लिया, तो 67 डिग्री का ये एंगल हो गया, राइट। इसी तरह से आप रेक्टेंगल को भी डायमेंशन कर सकते हैं, राइट। या फिर मैं एस्केप बटन दबाने जा रहा हूँ, तो इसके साथ आप रेक्टेंगल को भी इसी तरह से ड्रॉ कर पाएंगे। कोई अलग ज्योमेट्रिकल एंटिटी ले लेते हैं, फॉर एग्जांपल हम सर्कल लेंगे, तो सेंटर डायमीटर का ऑप्शन हम चूज कर रहे हैं सर्कल में, तो सेंटर मैंने चूज किया और अभी it is asking me for the diameter, तो मैं ड्रॉ करते समय ही इसका डायमीटर फिक्स कर सकता हूँ से 60 mm। और इसके बाद अगर मैंने एंटर प्रेस कर दिया तो it will draw the circle of 60 mm, right. दोस्तों एक और चीज़ आप नोटिस कर सकते हैं, यहाँ पे कुछ ज्योमेट्रिकल एंटिटीज का कलर जो है वो ब्लू है और कुछ ज्योमेट्रिकल एंटिटी का कलर, यहाँ पे तो सिर्फ एक लाइन है, इसका कलर आपको ब्लैक दिखाई दे रहा है। तो ये फुल्ली कंस्ट्रेंड और आ, कुछ एंटिटीज जो है वो फुल्ली कंस्ट्रेंड नहीं है। तो इसका जो डिफरेंस है वो हम अगले वीडियो में देखेंगे। फिलहाल के लिए आप आई होप कि अगर आ, कोई डाउट है, कुछ पूछना चाहते हैं आप, मैं यहाँ पे सभी ऑप्शंस नहीं कवर करने जा रहा हूँ ज्योमेट्रिकल एंटिटीज़ के, आप इसे ट्राई कर सकते हैं। Circle, arc, polygon, right, ellipse, slot का एक ऑप्शन मिलता है आपको, ये मैं अगले दो तीन वीडियो में से कहीं पे तो एक्सप्लेन कर दूंगा जहाँ पे हमें इसकी ज़रूरत है, राइट। तो ये बाकी के चार पांच ऑप्शंस जो है मैं आप पे छोड़ने जा रहा हूँ, आप थोड़ा सा प्रैक्टिस कीजिए। अगर कोई डिफ़िकल्टी आपको फेस होती है तो आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा, मैं उसे सॉल्व करने की कोशिश करूँगा। तो इस वीडियो में इतना ही, अगले वीडियो में मिलते हैं एक नए ऑप्शन के साथ। Thank you. अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और इस वीडियो को शेयर भी कर दीजिए। Thank you.